हेलो दोस्तों, Devotion Institute में आप सभी का स्वागत है। geometry का हमारा अगला सेशन, एक और इंपॉर्टेंट सेशन। जरा देखिए क्या लिखा हुआ है, साइन और कोसाइन रूल। ये दो रूल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बहुत सारे प्रश्न, वैसे आपको मालूम है ज्यादातर प्रश्न एक से ज्यादा तरीके से किए जा सकते हैं, बट अगर आपको ये रूल मालूम है तो बहुत सारे प्रश्नों में समय बचाया जा सकता है। जरा ध्यान दीजिएगा। पहले मैं बात करूंगा आपसे साइन रूल के बारे में। सारे के सारे स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, ये साइन रूल क्या है। मैं कोशिश करूंगा कुछ इस तरह से हम बात करें कि आपको इसका थियोरेटिकल नॉलेज और प्रैक्टिकल नॉलेज दोनों बहुत अच्छे से हो जाएं, और इसका एप्लीकेशन मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, इसको सीखने के साथ। जरा देखिएगा, हमारी सारी बातें ट्रायंगल्स के बारे में हो रही है। अगर ट्रायंगल्स के बारे में हो रही है तो जरा एक बार बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा। अगर मैं आपसे बात करूं ए बी सी, आप सब लोग जानते हैं ए के सामने साइड ए है, बी के सामने बी है और सी के सामने सी है। इसमें कोई डाउट नहीं है, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। ये साइन रूल क्या बोलता है, इसका मीनिंग क्या है, कैसे प्रूव होगा, कहां इसका यूज होगा, किन प्रश्नों में समय बचाने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कहां कहां इसको अवॉइड भी करना चाहिए, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, ये रूल हमसे क्या बोलता है, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। ये कहता है कोई भी एंगल लीजिए, क्या लीजिए, एंगल। ढंग से सुनिएगा, पहले थियोरेटिकल बात। दो चीजें लीजिएगा, एंगल और उसके सामने वाली साइड। तो आप मुझे ये बताइए कि किसी भी triangle में कितने एंगल नजर आएंगे आपको? जितने वर्टेक्स हैं उतने एंगल होंगे। तीन एंगल है, पक्की बात है, और साइड्स भी तीन होंगे, यह भी पक्की बात है, ए बी सी और साइड भी ए बी सी। तो एंगल और उसके सामने वाली साइड का जो रिश्ता है वो तीनों में बराबर बना रहता है। क्या, क्या कहना चाह रहा हूं जरा देखिए। अगर मैं एक ही बात करूं, दोनों एंगल से बोल सकता हूं, अगर मैं एक ही बात करूं तो ए बटा ए बटा साइन ए बोलूंगा। ए बटा क्या बताइए, साइन ए। मैंने कभी कुछ डायरेक्ट नहीं दिया आपको, मैं अभी आपको दो मिनट में यह भी बताता हूं कि यह कहां से आता है, क्यों आता है, सारी बातें। ए, ए के सामने हमारे पास एंगल ए है, तो जो एंगल है उसको मैं साइन, यहां पर देखिए नाम ही ये लिखा हुआ है साइन रूल, तो अभी साइन की बात हो रही है। बी अगर आप लेंगे तो बी के सामने आपको क्या करना पड़ेगा, साइन बी। बी के सामने क्या करना पड़ेगा, साइन बी। और अगर सी की बात करेंगे तो सी के सामने क्या करना पड़ेगा, साइन सी।
बात खत्म। यही रूल है, इसे ही हम कहते हैं साइन रूल। अब ये कहां से आया, इसका क्या प्रयोग करना पड़ेगा, देखो हम similarity की तरह इसका इस्तेमाल करते हैं। कैसे करते हैं, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर। जैसे देखो, ढंग से समझना मेरी बात, अटेंशन दीजिएगा। ये जो दो हैं, यानी कि साइड ए और बी, आपको टोटल चार चीज नजर आ रही है, दो एंगल और दो साइड। बताओ कितनी चीज नजर आ रही है? चार। इन चार में से कोई तीन देगा और चौथी पूछ लेगा, या इधर से कोई भी दो पेयर बनाएगा, तीन चीज देगा, चौथी चीज पूछ लेगा। तो हम similarity का इस्तेमाल करते हुए उसी पैटर्न पर हम कर सकते हैं। जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो आप देखेंगे कि चंद सेकंड्स में, 10-15 सेकंड में काम हो जाएगा। एक बार यह समझना जरूरी होगा कि यह आया कहां से। जरा ध्यान दीजिएगा सारे के सारे स्टूडेंट्स। देखो मेरे को स्पेस चाहिए तो अगले पेज पर इसको फटाफट दोबारा बना लेते हैं हम लोग। ये हमारा वर्टेक्स ए है, ये बी है और ये सी है। ए के सामने साइड ए, बी के सामने बी और सी के सामने सी। ये मैंने क्या किया, ये मैंने एक परपेंडिकुलर डाला है और इसे अपन बोलेंगे एडी। क्या बोल रहा हूं मैं? एडी। अगर ये परपेंडिकुलर है तो फिर ये 90 डिग्री है। ये क्या है बताइए? 90 डिग्री है। आप जरा ध्यान दीजिएगा सारे के सारे स्टूडेंट्स, अपनी ये बात हो रही थी कि ये आया कहां से है, फ्रॉम वेयर it comes. मुझे बताइए, ये एंगल बी है, ये एंगल सी है और ये एंगल ए है। अब बहुत ही जरा ध्यान दीजिएगा, एक triangle जो मुझे एबीसी दिख रहा था, मैंने उसमें वर्टेक्स ए से साइड बीसी पर एक परपेंडिकुलर डाला एडी, और जैसे मैंने ये डाला तो यहां पर मुझे अब दो राइट एंगल triangle नजर आने लगे। क्या नजर आने लगे? दो राइट एंगल triangle मुझे नजर आने लगे। सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा। देखो अगर मैं बात करूं यहां पर पहला राइट एंगल triangle, पहला जो राइट एंगल triangle है वो क्या है बताइए? ए बी डी। आपको ए बी डी, पहला जो राइट एंगल triangle है ए बी डी, अगर मैं उसमें बात करूं आपको तो मैं साइन बी की आपसे बात करता हूं। अगर मैं आपसे बात करूं साइन बी, मैं ऑलरेडी trigonometry के 35 सेशंस ले चुका हूं, उसमें हाइट एंड डिस्टेंस के 5-6 सेशन लिए थे, सब कुछ करवा रखा है। और मैं अभी इस साइन और कोसाइन रूल में हाइट एंड डिस्टेंस की थोड़ी सी प्रॉपर्टी यूज करूंगा, बिल्कुल करूंगा। 30 60 90 45 45 90 15 75 90, ये प्रॉपर्टी हम यूज करेंगे। इसलिए मैं आपको कहता हूं सीक्वेंस में देखना जरूरी है। हालांकि मैं रेफरेंस दूंगा आपको दोबारा से, बट अगर आपको पहले से पता होगा तो मजा कुछ और आएगा। इधर देखिए, पहले से पता होगा मतलब मैंने जो करवा रखा वो आपको पहले से पता हो। मैंने ये आपको कभी कौन सा सेशन था, ये 55 सेशन चल रहा है ये देखो, और geometry का 20वां सेशन है, तो 54 सेशंस मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं advance maths के नाम पर। जरा ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चों ने मेरे से बात की कि सर ये वाला जो अपन कर रहे हैं ये किस लेवल का कोर्स कर रहे हैं, जब ये हो जाए, जैसे देखो मैं आपको एग्जांपल के लिए बताऊं, आप एक बार हाइट एंड डिस्टेंस के 5-6 सेशंस निकाल कर देख लो, उसमें करीब करीब मेरे को ध्यान आ रहा 55-60 क्वेश्चंस मैंने करवाए, वो आप करके देख लीजिएगा। ssc मेंस का आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूट सकता अगर आप वो क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट समझ जाएं तो। ऐसे trigonometry है और ऐसे हम geometry करेंगे, तो अगर ssc मेंस का लेवल अगर आप आराम से कवर करते हैं तो फिर चाहे सीडीएस का एग्जाम हो और बाकी सारे एग्जाम्स तो हो ही जाएंगे। तो आप ये मान के चलो कि कंपटीशन में कोई भी एग्जाम हो उसको आप प्रिपेयर आसानी से कर सकते हैं। अब जरा देखिएगा एक बार सबके सब बच्चे, आपको मैंने क्यों trigonometry की चर्चा की अभी आपसे, वो इसलिए की कि साइन कॉस टेन की बातें हम trigonometry में कर चुके। Perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon क्या बताइए, हाइपोटेनियस। और आप जानते हैं कि अगर ये एल्टीट्यूड है, अगर ये परपेंडिकुलर है तो ये क्या है, ये इसकी हाइट है, ये क्या है बताइए, हाइट है। और आपको मालूम है बहुत अच्छे से कि जो भी एंगल होता है उसके बिल्कुल सामने परपेंडिकुलर होता है। तो साइन बी की बात करूंगा तो परपेंडिकुलर हमारा एच नजर आता है और जो हाइपोटेनियस है वो सी नजर आता है। बताइए क्लियर कट दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? अगर मैं साइन बी की बात करूंगा तो परपेंडिकुलर क्या है बताइए, एच बिल्कुल सामने, और हाइपोटेनियस क्या है बताइए, सी, एच अपॉन सी, ये बिल्कुल क्लियर कट नजर आता है। अच्छा, अगर मैं यहां बात करूं आपसे एक कदम आगे, तो अगर मैं एच की बात करना चाहूं, सिर्फ एच की बात करना चाहूं, तो क्या आप लोग ये कह सकते हैं सी, उधर ले जाता हूं मैं sine B, C sine B, क्या मैं ऐसा कह सकता हूं? बिल्कुल कह सकता हूं। इसी तरह से एक राइट एंगल मेरे को और नजर आ रहा है, अगर मैं बात करूं राइट एंगल triangle मुझे एक और नजर आ रहा है, कौन सा वाला नजर आ रहा है जरा देखिए, A C D, A C D. देखिए मैं बहुत ज्यादा में विश्वास नहीं करता इतना खा लिया जाए कि पचे नहीं, मैं चाहता हूं कि उतना ही खाएं जितना हम पचाते चले जाएं। तो अपन उतना कर रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके, क्वांटिटी के पीछे नहीं भागना, अपन को अच्छे से काम को करना है, भले ही से चार सेशन हमारे ज्यादा लग जाएं, कोई बात नहीं। इधर जरा देखो, अगर ए सी डी की बात करूं तो सेम वही बात यहां होगी, लेकिन वही बात होगी तो फिर यहां पर साइन बी थोड़ी हो सकता है, ये वाले triangle में तो बी है ही नहीं, इस वाले में तो ए बी है, डी बी है और सी बी है। और एंगल की बात करें तो इसकी हम बात करेंगे। अगर मैं साइन सी की बात करूं, फिर वही बात करूंगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर एच हो गया, हाइपोटेनियस की बात करें तो बी हो गया, बताइए। और यहां पर मैं निकालना चाहूं तो एच के लिए मैं क्या कह सकता हूं बताइए, मैं एच के लिए कह सकता हूं बी B sine C, B sine C. बताइए मैं ऐसा कह सकता हूं या नहीं कह सकता हूं? Is it clear और नॉट? बताइए। अगर मैं आपसे यहां बात करूं तो आप जरा देखिए, ये एच ये रहा, ये एच ये रहा। अगर इन दोनों एच को हम कंपेयर करना चाहें तो चूंकि दोनों ही एच हैं, दोनों ही इसी triangle की हाइट है, और अगर इसी triangle की हाइट है तो दोनों बराबर हैं, और दोनों बराबर हैं तो मैं क्या कह सकता हूं, जरा समझिएगा बात को। ये जो आपका सी साइन बी है, ये जो सी साइन बी है यही बी साइन सी के बराबर है। ये जो सी साइन बी है ये बी साइन सी के बराबर है। अब आप क्या कीजिए, आप किसी भी एक को देखो, सी इधर है ना, साइन सी इधर ले आओ, सी को तो रहने दो इधर, और साइन सी इधर आओगे तो नीचे जाएगा साइन सी, और बी को उधर रहने दो, बी उधर ले जाओ तो ये क्या बनेगा बताइए, साइन बी। जरा ढंग से देखिए, अटेंशन दीजिएगा, पूरी तरह से ध्यान दीजिएगा। क्या ये वही नहीं है जो मैंने पीछे लिखा था? यहां पर A upon sine A, B upon sine B, C upon sine C. यहां मैंने क्या लिखा है, C upon sine C, B upon sine B. अब किसी को लगेगा सर ए नहीं आया, एक दो मिनट और खर्च करेंगे, कोई तकलीफ नहीं है। जरा बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा, सारे के सारे बच्चे अटेंशन दीजिएगा। देखो बहुत छोटा काम नहीं कर रहे आप, आप वो काम कर रहे हो कंपटीशन की तैयारी, जिससे आपका पूरा जीवन, जब तक सांस है तब तक आपको और आपकी फैमिली को फर्क पड़ेगा। कसर मत छोड़ो थोड़ी सी भी, दस मिनट ज्यादा लगे कोई चीज समझने में, लगने दो, कोई खास बात नहीं है, जाने दो। और मैं आपसे घर की तरह बात करूं, मैं तो इस पे दिमाग ही नहीं खर्च कर रहा कि कितने लोग देख रहे हैं, डजंट मैटर। आप हजार देखें, पांच हजार देखें, दस हजार देखें और कम देखें, कोई बात नहीं, बट मैं जानता हूं और मैं ये चाहता हूं कि जो सेशंस अटेंड कर रहा है उसको मजा आना चाहिए और जो सीरियसली तैयारी कर रहा है उसको फायदा मिलना चाहिए। तो मैं तो कसर छोड़ूंगा नहीं। इधर देखो, अभी मैंने क्या किया था, मैंने जब वर्टेक्स ए से परपेंडिकुलर डाला तो मैंने बी और सी की बात कर ली थी। अब ए नहीं आया था मेरे पास, तो ए को लाने के लिए क्या करूं? अब मैं क्या करता हूं समझिए, मैं चाहता तो ए बी यहां ला सकता था, मैंने triangle वही रखा, मैंने वर्टेक्स बी से परपेंडिकुलर डाला एसी पर और ये डी हो गया, और ये हो गई इसकी क्या बताइए हाइट। अब इस ए के सामने तो ए ही रहेगा, बी के सामने बी रहेगा और सी के सामने सी रहेगा। क्यों? क्योंकि triangle तो वही है, सेम वही ए बी सी है, उसमें कोई फर्क नहीं है, केवल इस एल्टीट्यूड का फर्क है। परपेंडिकुलर पहले एडी इधर था, अब एडी इधर है। अब असल में क्या है, मैं सिर्फ इस ए को चाहता था, ए को निकालना। अब कंपैरिजन करने के लिए मेरे को दो तो चाहिए ना, वरना कंपैरिजन के बिना अपन कैसे कर पाएंगे। जैसे अपन ने यहां कंपैरिजन किया दो में, वैसे हम यहां दो में फटाफट से कंपैरिजन करते हैं। देखो अगर मैं साइन ए की बात करूं, यहां पर भी मेरे को दो राइट एंगल triangle नजर आ रहे हैं, राइट एंगल triangle मेरे को यहां पर भी दो नजर आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये तो एल्टीट्यूड है, ये तो एल्टीट्यूड है। तो पहला कौन सा triangle है, ए बी डी कौन सा है? ए बी डी अगर मैं इस ए बी डी में बात करूं तो साइन ए इस बार मुझे नजर आता है। साइन ए बार बार कह रहा हूं, क्या होता है साइन ए? साइन का मतलब है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो इसका परपेंडिकुलर इसके सामने होता है हमेशा, यानी कि एच, और हाइपोटेनियस क्या होगा बताइए? ये सी। क्या होगा? ये वाला सी इस ए के लिए। अगर बात करूं साइन ए के लिए, अब यहां मैं इसी तरह से एक राइट एंगल triangle और देख पा रहा हूं, और वो देख पा रहा हूं क्या बताइए? बीसीडी। क्या देख पा रहा हूं? बीसीडी, और वहां मैं साइन सी की बात करूंगा, और साइन सी की बात करूंगा तो इसके सामने क्या है? एच, इसका परपेंडिकुलर, और ये क्या है बताइए? हाइपोटेनियस। अब यहां पर फिर वही बात है कि इस एच का क्या मतलब है? C sine A, C sine A इस एच का मतलब है, और इस एच का क्या मतलब है बताइए? A sine C, A sine C इस एच का मतलब है। आप देखिए, वापस से देखिए, एच दोनों ही एक ही triangle के हैं तो बराबर है। मैं क्या कह सकता हूं? C sine A, C sine A बराबर ए साइन सी। तो मैं कह सकता हूं आप सी को इधर रहने दो, तो C upon sine C, C upon sine C और ए को उधर रहने दो, ए अपॉन साइन ए। अब आप जरा देखिए, A upon sine A, C upon sine C, और पीछे सी का कंपैरिजन किससे हो रहा था बताइए? बी से। तो सी अपॉन साइन सी किसके बराबर बताइए? बी अपॉन क्या बताओ? Sine B. तो इस तरह से, इस तरह से मैं बात कर रहा हूं। पहली बात, मैं बहुत सारी बातें करूंगा आपसे, तो ये मेरा पहला कॉन्सेप्ट है। आप पॉइंट्स में लिखोगे ना तो आपको फायदा मिलेगा, क्योंकि साइन और कोसाइन रूल को लेकर के मैं छह सात बातें करूंगा, छोटी छोटी छोटी, और एक एक चीज उठा करके कुछ कसर बाकी ना रहे। जरा ध्यान दीजिएगा। देखो मैं आपको बताऊं, मेरे साथ अगर काम करना है तो आपको या तो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। कभी करें कभी नहीं करें तो कोई फायदा ही नहीं होता, और शुरू से करना चाहिए, कंटिन्यूटी में करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई नया स्टूडेंट्स है, ये 55 नंबर का सेशन है, geometry का ट्वेंटियथ सेशन है, है ना। कुछ लोग कहते हैं सर 20 सेशन हो गए अभी तक geometry खत्म नहीं हुई। अरे अभी 40% हुई है, 40%, अभी आधी भी नहीं हुई है। अगर हम बात करें कम से कम 40 सेशन चाहिएंगे तब जाकर geometry पूरी हो पाएगी। अगर अच्छे से करनी है तो, तो आप करें तो ढंग से करें। इधर देखो, ये जो है आप लोग नोट कर सकते हैं कॉन्सेप्ट वन, इसको आप क्या नाम देंगे भाई? कॉन्सेप्ट वन। और यही तो कॉन्सेप्ट है। अरे भाई रूल तो यही है, रूल तो यही था, इसी को तो मैंने प्रूफ किया। तो ये ए अपॉन साइन ए बराबर बी अपॉन साइन बी बराबर सी अपॉन साइन सी, ये हमारा ये रूल बनता है। इसको हम यूज करके देखेंगे अभी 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 थोड़ी देर में। तो ये मैंने आपको प्रूफ करके दिखाई पहली चीज। दूसरी चीज, दूसरी चीज पर आइएगा।
एक बात बताइए, जैसे अभी आपने कहा कि दूसरी चीज में हमसे क्या करता है वो, दूसरी चीज में वही बात है होने को तो, लेकिन क्या होता है कि जब अपन उसको पॉइंट्स में लिख लेते हैं ना तो याद रह जाता है, बस है वही चीज। अब हमसे साइड्स के रेशियो पूछ लेता है, किसके पूछ लेता है? साइड्स के रेशियो पूछ लेता है। तो साइड्स के रेशियो रेशियो कैसे निकालेंगे? सारे के सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा। देखो यहां साइड्स क्या है बताइए, ए बी और क्या बताइए सी, ए बी और क्या है बताइए सी। तो अगर हम यहां साइड्स के रेशियो की बात करें तो कैसे एक बार सीखने की कोशिश करते हैं। देखिए मैं आपको निकाल कर दिखाता हूं। देखो ए अपॉन साइन ए अभी आपने कहा बराबर है बी अपॉन साइन बी, ये भी सही बात है, और बराबर है सी अपॉन क्या बताइए साइन सी। अब ये सब बराबर है और हम जब कभी इसको रेशियो देखते हैं तो रेशियो एंड प्रोपोर्शन में मैंने आपको सिखा रखा है कि हमें कुछ ना कुछ जब ये सारे बराबर हैं तो इनको कांस्टेंट मानना पड़ेगा, और जब गणितज्ञों ने कांस्टेंट के माना तो मुझे क्या जरूरत है कुछ और मानने की। तो मैं ये कहूंगा कि ए की वैल्यू क्या आती है बताइए, ए की वैल्यू क्या आएगी बताइए, के साइन ए, के साइन ए। अगर मैं बात करूं बी की वैल्यू क्या आएगी, के साइन बी, और अगर मैं बात करूं सी की वैल्यू क्या आएगी बताइए, के साइन सी। तो ए बी सी के रेशियो अगर निकालना चाहो, अगर तीनों साइड्स के रेशियो निकालना चाहो, चूंकि के तीनों में कॉमन है तो आप उसको काट सकते हैं। तो आप क्या बात करेंगे बताइए, साइन ए अनुपात साइन बी अनुपात साइन सी। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? तो दूसरी बात आप ये नोट कर लीजिएगा कि अगर तीनों साइड्स के रेशियो चाहिए तो आपको इसी में मिलेंगे साइन ए, साइन बी और साइन सी। जैसे आपको पता है पहले हम थ्योरी समझते हैं तो वो कंप्लीट कर ले थोड़ी सी, और एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और बताता हूं, फिर क्वेश्चन लेता हूं, फिर कुछ नया, फिर क्वेश्चन, ऐसे चलेंगे अपन। एक तीसरी चीज और देखिएगा जरा ध्यान से। अगर मैं यहां पर पॉइंट नंबर तीन बोल दो, किसी को लगे साहब एक ही बात तो थी वो दोनों, हाँ हाँ एक ही बात थी, कोई बात नहीं, लेकिन अपन को याद करने के लिए अच्छा रहेगा। तीसरी बात, तीसरी बात बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण बात, ढंग से सुनिएगा। हम ट्रायंगल्स की चर्चा कर रहे हैं, geometry में है क्या? geometry का आधे से ज्यादा तो triangle ही है। बताओ ज्यादातर बातें ट्रायंगल्स की तो होती है। अगर हम बात करें सबसे मेजर काम triangle का है, उसके बाद circle का है, बाकी 25% से भी कम बचता है। इधर देखो कॉन्सेप्ट नंबर तीन, एरिया निकालने के तरीके। एरिया निकालने के तरीके दुनिया में बहुत सारे हैं, लेकिन अभी मैं साइन रूल की बात कर रहा हूं तो थोड़ा सा हम ये भी बात कर लेते हैं सवालों के साथ साथ कि हम कंपैरिजन करने में देखेंगे कब कौन सा मेथड ज्यादा सूट करता है। तो जरा देखिए, अगर आपको कोई दो साइड्स पता है, अगर आपको कोई दो साइड्स पता है तीन में से और उनके बीच का एंगल पता है, अगर उनके बीच का एंगल पता है तो फिर हम बात करें, आप क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। आप जरा ध्यान दीजिएगा, एक राइट एंगल triangle होता है। अगर राइट एंगल triangle में चूंकि क्या होता है, बेस और हाइट दोनों नजर आती है। अब जो परपेंडिकुलर है वही हाइट होती है, तो क्या होता है one by two base into height, यही रह जाता है, इंटू दोनों के बीच का कितना होता है साइन 90, और साइन 90 कितना होता है वन। तो वहां पर भी फॉर्मूला तो वही लगा है, one by two base into height आया तो इसी तरीके से। एक बार जरा बोर्ड पे देखिएगा, बोर्ड पर देखिएगा सभी लोग, it's very very and very important concept, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरी नजर में। ए के सामने ए, बी के सामने बी और सी के सामने सी। ये एंगल ए है, ये बी है और ये सी है। आप जरा ध्यान दीजिएगा, मैं जो बता रहा हूं आपको कि मैं आपसे बात कर रहा हूं एरिया, मैं आपसे बात कर रहा हूं area of triangle ABC, area of triangle ABC कैसे निकालते हैं, one by two base into height, one by two base into height, एक बटा दो मल्टीप्लाई करें आधार मल्टीप्लाई ऊंचाई से, ऐसे हम इसका एरिया निकालते हैं। ये सारे बच्चे जानते हैं। अब यहां पर हाइट है नहीं, यहां पर हाइट है नहीं, अगर हाइट होती तो कोई संकट ही नहीं था। आप अगर ये वाला परपेंड हाइट लेते हैं तो बेस ये चाहिएगा, ये आप समझदार हैं, अगर ये चाहिए तो ये चाहिए, ये चाहिए तो ये चाहिए। मैं ऐसा कहना चाहता हूं कि ये तो सारी दुनिया को ही पता है। अब दूसरी बात क्या करें और उससे क्या रेफरेंस निकालें, जरा वो देखिएगा सारे के सारे लोग। आप देखिए तीन साइड्स हैं आपके पास, एक तो साइड ए है, एक साइड बी और एक साइड सी है। मैंने अभी आपको थियोरेटिकली क्या बोला, अगर आपको कोई भी दो साइड्स पता है, अगर आपको कोई भी दो साइड्स पता है और, और क्या उनके बीच का एंगल पता है। अब मैं आपसे बात करूं, ध्यान दीजिएगा, अगर उनके बीच का एंगल पता है तो आप क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। अगर मैं यहां बात करूं, जैसे देखिए, अगर मैं यहां बात करूं तो पहली बात एक बटा दो, अपन तीन पेयर बना सकते हैं। पहले पेयर में साइड हो सकती है ए और बी, दूसरे में हो सकती है ए और सी, और तीसरे में हो सकती है बी और सी। यही तो दो साइड हो सकती है। अगर ए और बी है तो एंगल बीच का क्या बनता है बताइए, सी। ए और सी है तो एंगल क्या बनता है, बी, और ए बी और सी है तो एंगल क्या बनता है, ए। इसमें कोई शक नहीं है, आप समझ पा रहे बात को। अब देखो क्या होता है, वन बाई टू दोनों साइड्स कोई भी, अगर मैं साइड ए और बी की बात कर रहा हूं तो side A multiply side B, समझने की कोशिश कीजिएगा, side A multiply side B और मल्टीप्लाई क्या करूं जरा ध्यान दीजिएगा, ये बीच का एंगल, और जो बीच का एंगल है वो क्या बताइए, साइन सी। साइन क्या बताइए, सी। अगर हम साइड्स ए और सी लें, अगर हम साइड्स ए और सी लें तो क्या करेंगे बताइए, one by two multiply A multiply C, और बीच का जो एंगल है ए और सी के, ए और सी के बीच का एंगल क्या लेंगे बताइए, साइन बी। क्या लेंगे, साइन बी।
या फिर, या फिर हम तीसरा काम क्या कर सकते हैं, वन बाई टू। अब मेरे पास ए और बी का ऑप्शन था, ए और सी का ऑप्शन था, अब बी और सी का ऑप्शन है, तो बी मल्टीप्लाई क्या करूं बताइए, सी, और बी और सी के बीच का एंगल कौन सा बताइए, साइन ए। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई भी दो साइड्स पता है, अगर आपको कोई सी भी दो साइड्स पता है और उनके बीच का एंगल है, तो एरिया बहुत आसानी से निकाला जा सकता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है, हमारा कॉन्सेप्ट नंबर तीन। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। प्रश्न संख्या 104, 103 तक मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं। 104 ये आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है cgl के अंदर, ध्यान दीजिएगा। इन्हें triangle एबीसी, बी का पता है, सी का पता है, बीसी एक साइड का पता है और एबी एक साइड का पता लगाना है। That's very very easy job अगर आप साइन रूल का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें भी मैं आपको दो बातें बताऊंगा, ध्यान दीजिएगा सब लोग। देखो, अगर मैं एक triangle बनाने की कोशिश करता हूं, उसने बोला मेरे को triangle ए बी सी, ये ए रहा, ये बी रहा, ये सी रहा। बी कितना बोला है 30, ये 45, ये 30 है, ये 45 है, तो ये 75 हो चुका है, 105 ये निकलेगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, 105 ये होगा ही होगा। बीसी आपको पता है 30 सेंटीमीटर है, बीसी उसने दिया 30 सेंटीमीटर और ए बी आपसे पूछा गया है। देखिए हम बात करें, हम कंपैरिजन करने के लिए क्या कर सकते हैं, ए अपॉन साइन ए बराबर बी अपॉन साइन बी बराबर सी अपॉन साइन सी, तीन में से कोई भी दो उठा सकते हैं। अब यहां पर मजबूरी क्या है, ए अपॉन साइन ए तो उठाना ही पड़ेगा। क्यों उठाना पड़ेगा? क्योंकि इंफॉर्मेशन ये वाली अवेलेबल है, और दूसरा यही ले लेंगे, बात खत्म। तो इन दोनों में हम कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं, बहुत आसानी से। सारे के सारे स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा पूरी तरह से, बोर्ड पर देखो। अगर मैं बात करूं आपसे यहां पर, तो यहां पर मैं कहूंगा आपसे कि आप ए अपॉन साइन ए की बात करेंगे, तो ए अपॉन, देखो ए के सामने क्या है, ये ए, बी के सामने क्या है बी, और सी के सामने क्या है सी। तो ऐसा आपको एग्जाम में नहीं लिखना, लेकिन आपको अच्छे से समझ में आए, कोई कोई बच्चे को कंफ्यूजन हो जाता है, वो ना हो इसलिए मैंने बोला। ए कितना है 30 सेंटीमीटर, ए कितना है 30 सेंटीमीटर, और उसके सामने एंगल कितना है साइन 105, साइन 105 बताइए है कि नहीं। अब मैं बात करूं आपको, आपको क्या चाहिए, आपको ए बी चाहिए। ए बी चाहिए मतलब क्या, आपको, आपको साइड सी की जरूरत है। अगर आपको साइड सी की जरूरत है, इस ए बी की जरूरत है, ए बी पूछा है, तो आप जैसे बात कर रहे हो वैसे साइड पहले लिया आपने, एंगल बाद में लिया, उल्टा भी कर सकते थे जैसा मन करे। और बताता हूं कई बातें, यहां पर साइड क्या है आपकी ए बी, आपको ए बी चाहिए तो ए बी आप यहां रखिए, सेम जैसे अपन similarity में करते आए, और इसके सामने एंगल क्या चाहिए आपको साइन 45, साइन 45, सारी बातें, बात खत्म, बस यही हमारा आंसर होगा, यही हमारा आंसर होगा। अब इसमें एक दिक्कत क्या है, साइन 105 हमारे सामने दिक्कत है।
साइन 105 के बारे में आपसे थोड़ी सी बात मेरे को करनी चाहिए। साइन 105 की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको याद आ जाए तो हमने जब trigonometry की बात की थी तो दो तरह से बात की थी। यहां पर इसको मैं क्या बोल सकता हूं, पहली बात मैं इसको बोल सकता हूं 60 प्लस 45, 60 प्लस क्या बोल सकता हूं 45, साइन ए प्लस बी क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B, ऐसा होता है कि नहीं होता बताइए। अगर हम बात करें साइन ए साइन 60 कितना होता है, root three by two, sine A cos B one by root two, और अगर मैं प्लस की बात करूं कॉस बी यानी कितना है वन बाई टू, और साइन ए मतलब वन बाई रूट टू, और आपको मैंने याद तक करवा दिया था नीचे तो टू रूट टू आना ही आना है, टू रूट टू ऊपर क्या बताइए root three plus one, root three plus क्या बताइए वन। आपको अगर याद आ जाए मेरी क्लासेस जिन्होंने trigonometry की अटेंड की हुई है तो उनको यह ध्यान होगा कि साइन 75 की वैल्यू हमने ये याद की थी। इधर देखो पहली बात। दूसरी चीज, इसी साइन 105 को अगर आपने क्वाड्रेंट्स पढ़े हैं, मैंने क्वाड्रेंट्स के दो सेशन लिए हैं trigonometry में, तो आपको क्या बताया था 180 माइनस 75 करूंगा तो ऐसा मिल जाएगा। तो मैं इसे क्या कह सकता हूं साइन 75, क्योंकि ये सेकंड क्वाड्रेंट है। कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट है, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, तो इस साइन 105 को मैं साइन 75 भी कह सकता हूं, और इस साइन 75 को मैं क्या कह सकता हूं बताइए, मैं 45 प्लस 30 भी कह सकता हूं, और इसको भी करेंगे, करके देख लीजिएगा ना, इतना सा sine A cos B plus cos A sine B, घूम फिर करके यही आएगा। कहना इतनी कहानी क्यों बोली मैंने दोबारा से, क्योंकि तब सिखाया था मैंने trigonometry में। अगर किसी बच्चे ने नहीं देखा तो प्लीज ये रूल्स में trigonometry के वहां से आपको पता होना ही चाहिए क्या करें, थोड़ा सा आपस में maths की चीजें रिलेट करती हैं। तो ये फॉर्मूला क्या बनता है, sine A cos B plus cos A sine B, और टेबल आपको याद होनी चाहिए। तो ये जो साइन 105 है, अगर इसकी वैल्यू आपको पता नहीं है तो काम अटक जाएगा ना भाई, इसके बिना हम साइन रूल लगाएंगे कैसे, तो ये तो जरूरी है। अब जरा आइए पीछे आइए, अपन यहां पर थे, इसको खत्म करते हैं। देखो ध्यान से समझिएगा, अगर आप मुझे परमिट करें तो मैं सीधी एबी की बात कर लूं, और अभी मैं आपको दूसरा तरीका भी बताता हूं, ध्यान से सुनेगा। सीधी एबी की बात करूं तो कैसे करूंगा बताइए। एबी की बात करने का मतलब है क्रॉस मल्टीप्लाई करना, तो क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब है इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करें और साइन 105 से डिवाइड कर दें, यही तो बात है, तभी तो एबी मिलेगा। तो 30 सेंटीमीटर तो ये रहा, और मल्टीप्लाई करो साइन 45, साइन 45 कितना होता है वन बाई रूट टू, साइन 45 कितना होता है? वन बाई रूट टू, ये तो दोनों मल्टीप्लाई हो गए। और डिवाइड करना है, डिवाइड किससे करना है? साइन 105 से। साइन 105 अभी क्या है था? Root three plus one upon two root two, अभी तो बताया था आपको। देखो root three plus one two root two, और ये आपको याद होना चाहिए। तो आपने ए बी निकालने के लिए 30 सेंटीमीटर को साइन 45 मतलब वन बाई रूट टू से मल्टीप्लाई किया और साइन 105 से डिवाइड कर दिया। इस रूट टू से ये रूट टू कैंसिल हो गया, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया, ये टू ऊपर चला गया तो ये 60 बन गया। तो 60 upon root three plus one, 60 upon root three plus one हमारा आंसर आ गया। लेकिन ये हमें आंसर नहीं मिल पा रहा। आपको ये मैंने ढेरों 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 बार समझा रखा है, सारे बच्चे बच्चे समझते होंगे। Root three minus one, root three minus one से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लीजिए, तीन माइनस एक दो हो जाएगा, ये दो से काटेंगे तो तीस हो जाएगा, तो तीस और रूट में क्या हो गया बताइए, रूट थ्री माइनस वन, ये हमारा आंसर बन जाएगा। Thirty root three minus one, option number B is the right answer. क्या आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे हैं? तो यही साइन रूल है, साइन रूल को अप्लाई करके हमने इनको आपस में कंपेयर कर लिया, काम आसानी से बन गया। दूसरा तरीका जो मेरे को इससे भी बेटर लगता है वो क्या लगता है वो समझना। इसमें क्या हो गया कि मैं इसमें मजबूर हो रहा हूं कि दोनों ही A A B B C C, मतलब एंगल उसके सामने की साइड, एंगल उसके सामने की साइड, मैं ऐसे करने की जगह मैं एंगल एंगल भी एक साथ ले सकता हूं, साइड साइड भी एक साथ ले सकता हूं। क्या कहना चाह रहा हूं जरा सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा, अटेंशन दीजिए। देखो मैं इधर लिखता हूं इस बात को, ये क्या है बताइए, साइड कितनी है साइड, 30 सेंटीमीटर। अच्छा क्या चाहिए आपको, ये साइड, ये क्या है ए बी, बिल्कुल चलेगा। तो दोनों साइड साइड एक ही बात है, कंफ्यूज नहीं होना। हर स्टूडेंट को रीजनेबली एक्सपेरिमेंट करके देखने चाहिए, क्योंकि अगर हमारा दो सेकंड का भी फर्क पड़ता है ना एग्जाम में, बहुत बड़ा फर्क हो जाता है, दो दो सेकंड का फर्क। अब ये 30 है, दोनों साइड लिए, अगर दोनों साइड लिए तो दोनों एंगल भी लेंगे। 30 पहले लिया था तो 30 के सामने क्या है बताइए, साइन 105, साइन 105, और ये बाद में लिया तो ये क्या बताइए, साइन 45। इसको भी सॉल्व करेंगे तो एक ही बात आएगी, बताइए आएगी कि नहीं आएगी। इसको लेने में फायदा क्या होता है वो बताता हूं मैं आपको। इसको लेने में अक्सर फायदा क्या होता है कि वैल्यूज आपस में कट जाती है, अक्सर अक्सर आपस में वैल्यूज कट जाती है। उम्मीद है इसको सॉल्व तो आप कर लेंगे, बात एक ही है। तो आपको ए बी का आंसर यहां पर क्या होगा, मिल जाएगा। कर वही रहे हम, 30 मल्टीप्लाई साइन 45, 30 मल्टीप्लाई साइन 45 और साइन 105 से क्या किया, डिवाइड। आंसर तो ले दे करके वही आना है। तो ये साइन रूल का बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आसान सा प्रश्न है समझाने के लिए। एक अगला प्रश्न देखो जरा, in a triangle ABC, angle ABC मतलब बी 30 है, सी 45 है, वही 75 बन गया। ए बी दिया हुआ है, find the area of the triangle. इस बार उसने क्षेत्रफल पूछ लिया, इस बार उसने क्या पूछा, एरिया पूछ लिया। सारे बच्चे ध्यान देंगे, एक बढ़िया प्रश्न है, देखो जरा ध्यान से।
क्षेत्रफल निकालने के, किसी भी triangle में क्षेत्रफल निकालने के अनेकों अनेक तरीके होते हैं। जरा देखो, अगर मैं बात करूं एबीसी, तो ये वापस बना लेते हैं हम लोग एबीसी फटाफट से। एबीसी जो बी है, ए बी का मतलब क्या है, बी एंगल बी थर्टी है, एंगल बी थर्टी और उधर एंगल सी फोर्टी फाइव है। इतनी कहानी तो वही बात है, पिचहत्तर बन रहा है तो ये एक सौ पांच ही बनेगा, ये एक सौ पांच बनेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब इसने क्या दिया, ए बी दिया फोर्टी, इस बार ये वाला दिया है A B forty centimetre, A B दिया फोर्टी सेंटीमीटर और उसने इसका एरिया पूछ लिया हमसे, एरिया पूछ लिया। आप मुझे एक बात बताइए, ढंग से समझने की कोशिश कीजिएगा, एरिया कैसे निकालें हम? एरिया निकालने के लिए हम दो तीन काम कर सकते हैं। पहला काम, अटेंशन दीजिएगा, आप इस प्रश्न पे जाओ पीछे वाले पर, आपने क्या किया था? आप अगर इसका एरिया निकालना चाहे अभी जितना आपने कर लिया इसका एरिया आसानी से निकाला जा सकता है। इसके अगला स्टेप, आपने ए बी निकाल लिया, बीसी पहले से दिया हुआ था, आप इसका एरिया कैसे निकालते? एक बटा दो मल्टीप्लाई थर्टी मल्टीप्लाई ये जो भी आया था और मल्टीप्लाई साइन थर्टी, करेंगे कि नहीं करेंगे? आप भी तो बताया आपको मैंने आज कॉन्सेप्ट नंबर तीन में बताया कि नहीं बताया। तो यहां पर क्या है, ये वाली साइड दी है तो आप क्या कर सकते हैं, कोई एक और साइड निकाल लीजिए। अगर आपको ये वाली साइड दी है तो आप ये वाली साइड निकाल कर भी काम कर सकते हैं, ये वाली साइड निकाल कर भी काम कर सकते हैं। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हो? और ये बहुत आसानी से निकाला जा सकता है। तो आप कोई भी एक साइड निकाल लीजिए। अगर मैं इसकी बात करूं बीसी, अटेंशन दीजिएगा सब लोग, अगर मैं इसको निकालने की कोशिश करूं तो कैसे करूं भाई? सेम वैसे ही जैसे अभी किया था। अब आपके सामने चॉइस है कि आपके सामने चॉइस क्या है कि आप चाहो तो आप इस तरह से कर सकते हो जैसा मैंने ऐसा बोला, और चाहो तो आप इस तरह से कर सकते हो जैसा बढ़िया लगे। आप मेरे नजर में मेरे हिसाब से दोनों तरह से एक ही तो बात है, दोनों तरह से लिखा करो जाके जैसे आपको ठीक लगे। इस बार मैं दूसरे तरह से लिखने की कोशिश करता हूं, जरा देखिए आपको क्या पता है 40 सेंटीमीटर, ये रहा 40 सेंटीमीटर, साइड साइड, अब साइड कौन सी लेनी है, बीसी, ये लो बीसी। अब 40 सेंटीमीटर किसके लिए था बताइए, 40 सेंटीमीटर किसके लिए था, साइन सी के लिए। साइन सी के लिए है या नहीं, क्योंकि ये सी की वैल्यू है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, कंफ्यूज मत होइएगा। और ये जो बीसी मुझे चाहिए वो किसके लिए चाहिए, साइन ए के लिए। ये किसके लिए चाहिए, साइन ए के लिए। बताइए ऐसा ही तो है। अब मैं यहां पर बात करूं आपसे, ले दे करके मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए बीसी। अगर मुझे बीसी मिल जाएगा तो मुझे एरिया भी मिल जाएगा। आप मिनिमम कैलकुलेशन करो तो यहां पर साइन सी, मैंने जो साइन सी लिख दिया इसकी जगह मेरे को साइन 45 लिखना चाहिए था। क्या लिखना चाहिए था, साइन 45, समझ रहे हो ना आप, साइन 45 और साइन ए की जगह 105, ताकि एक स्टेप ज्यादा नहीं हो जबरदस्ती, आप समझ पा रहे हैं। अब इधर देखो, सीधा बीसी निकालने की बात करते हैं। तो 40 को मल्टीप्लाई करते हैं अपन किससे बताइए, साइन 105 से। साइन 105 क्या होता है, root three plus one upon two root two, बताइए होता है कि नहीं होता? तो ये तो 40 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई साइन 105 हो गया। इसको डिवाइड करना है किससे बताइए, इसको डिवाइड करना है साइन 45 से, जो कितना होता है वन बाई रूट टू। ऐसा करने से क्या आ जाएगा, ऐसा करने से बीसी मिल जाएगा, और बीसी मिलने से क्या हो जाएगा, अरे काम खत्म हो जाएगा बीसी मिलने से। बीसी मिलने से ये साइड मिल गई तो दो साइड मिल जाएंगी और बीच का एंगल है ही, काम खत्म हो जाएगा। अब इधर देखो, सारे के सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा, इस रूट टू से मैं रूट टू कैंसिल कर देता हूं, रूट टू से रूट टू कैंसिल कर देता हूं, बात खत्म हो चुकी है। इस दो से मैं काट सकता हूं ट्वेंटी टाइम्स, तो ये twenty root three plus one मिल गया मुझे, twenty root three plus one मिल गया, और ये twenty root three plus one क्या मिल गया मेरे को, मेरे को ये साइड मिल गई बीसी। बीसी कितनी मिल गई, twenty root three plus one. अब आप मुझे बताइए इसके आगे क्या बचा मेरे पास, कुछ नहीं बच रहा इसके बाद करने के लिए। अब आप क्या करेंगे, आपको दोनों साइड्स पता है तो एरिया कैसे निकलता है, वन बाई टू, दोनों साइड्स, एक साइड कितनी है चालीस, दूसरी कितनी है twenty, twenty root three plus one bracket में, twenty root three plus one bracket में, और साथ में मल्टीप्लाई किससे करेंगे बताइए, साइन थर्टी, और क्योंकि ये बीच का एंगल थर्टी है, साइन थर्टी कितना होता है वन बाई टू। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं, वन बाई टू, ये साइड फोर्टी, ये side twenty root three plus one, और ये कितने वन बाई टू, क्यों, क्योंकि साइन थर्टी है। अगर मैं बात करूं ये दो और दो चार से आप इसको काट दीजिए दस बार, और ये बीस को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा दो सौ, और ब्रैकेट में क्या रहेगा वही रूट थ्री प्लस वन, तो two hundred root three plus one, two hundred root three plus one, option number B is the right answer. क्या आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे हैं? तो ये ऑप्शन नंबर बी यहां पर नजर आता है आपको आंसर आता हुआ। क्या इस प्रश्न को हम किसी और तरीके से भी कर सकते हैं? जैसा मैंने आपको लगातार कहा, एरिया निकालने के अनेकों अनेक तरीके हो सकते हैं। तो एरिया निकालने के लिए अगर मैं बात करूं तो जरा बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा सारे के सारे स्टूडेंट्स। देखो अगर मैं यहां देखो, बहुत जल्दी से देखेगा सभी लोग, अगर मैं यहां आपसे बात करूं इस तरह से कि भाई ये ए है, ये बी है, ये सी है, और ये दिया था उसने 30 डिग्री, ये दिया था उसने 45 डिग्री, ये हमने निकाल लिया था 105 डिग्री, ये उसने 40 सेंटीमीटर दिया था, और उसने इसका हमसे एरिया पूछा था। आप मुझे एक बात बताइए, सब लोग ध्यान दीजिएगा, एरिया निकालने की बात हो रही है, एरिया निकालने की बात हो रही है। मैं आपको थोड़ा सा हाइट एंड डिस्टेंस याद दिलवाता हूं। अगर हाइट एंड डिस्टेंस याद दिलवाऊं मैं आपसे, तो मैं आपसे बात करूंगा 30 60 90 के बारे में। 30 60 90 के बारे में हाइट एंड डिस्टेंस में मैंने कम से कम 30 60 90 को लेकर 10 से 15 क्वेश्चन कराए होंगे आपको। जरा देखिए, मैं वर्टेक्स ए से एक एल्टीट्यूड डालता हूं नीचे बीसी पर, तो ये 90 बन गया। ये क्या बन गया बताइए, 90 बन गया। और अगर मैं यह बात करूं, ये भी 90 बन गया, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर ये 90 है तो क्या ये 60 बच रहा है? क्या ये 60 बच रहा है? आपको बहुत अच्छे से मालूम है, अगर किसी राइट एंगल triangle में 30 60 90 बनता हो, ये 45 45 90 बनता हो, दोनों के नियम है, दोनों के नियम सिखा चुका हूं हाइट एंड डिस्टेंस, प्लीज आप देख लीजिएगा। ये मैं दोबारा अभी रिपीट नहीं कर सकता क्योंकि मैं इसको लेकर एक घंटा बातचीत कर चुका हूं पहले से। इधर देखो, मैंने क्या बताया था, 90 के सामने अगर पता है तो 90 के सामने अगर पता है तो 30 के सामने क्या होगा, दो अनुपात एक, यानी कि आधा। तो 90 के सामने 40 है तो 30 के सामने क्या होगा, आपको मालूम है 30 के सामने, समझिएगा 30 के सामने जो होता है, मैंने कहा था वो रेशो में एक होता है, और 60 के सामने जो होता है वो 30 के सामने वाले को रूट तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, और जो 30 के सामने होता है 90 के सामने उसका डबल हो जाता है। ये रेशो हमने सीख रखे हैं और आपके एग्जाम में कई क्वेश्चंस ऐसे आए डायरेक्ट, मैं आपको दिखाऊंगा। तो अगर इस 90 के सामने रेशो जो होता है, ये रेशो में हमेशा क्या होता है, दो, ये रेशो में हमेशा दो होता है, ये रेशो में हमेशा एक होता है 30 के सामने, और ये रेशो में हमेशा क्या होता है बताइए, रूट तीन होता है। तो अगर मैं बात करूं यहां पर क्या करूंगा, अगर ये दो है, दो की वैल्यू 40, तो इसकी वैल्यू क्या होगी बताइए, 20, इसकी वैल्यू क्या हो गई 20। और अगर इसकी वैल्यू 20 है, आपको मालूम है कि 30 के सामने ये तो 60 के सामने क्या होगा, इस 20 को रूट तीन से मल्टीप्लाई करो तो ये 20 रूट तीन हो गया, ये 20 रूट तीन हो गया। इधर आओ जरा, क्योंकि मेरे को अगर दो साइड्स चाहिए तो फिर पूरी पूरी चाहिए। अब इधर देखो, या तो पूरी चाहिए दो साइड्स तो काम हो जाएगा, या आपको मालूम है कि अगर आपको साइड मालूम चल गई तो ये हाइट तो मालूम आई गई, बेस और हाइट से भी काम हो जाएगा। देखो ये 45 है और ये 90 है, तो ये 45 होना तय है। अरे भाई ये 45 होना तय है कि नहीं? ये एंगल बाइसेक्टर थोड़ी है जो बराबर होगा। भाई ये 45 है, ये 90 है, तो ये 45 होगा। अगर ये दोनों 45 है तो दोनों साइड्स भी तो बराबर होनी चाहिए। तो ये 20 है तो फिर ये भी 20 होना चाहिए। बात खत्म नहीं हो गई क्या? अभी आपको क्या बताया था, one by two base multiply height. मुझे बेस नजर आ रहा है, हाइट नजर आ रही है। बेस कितना है यहां पर, 20, 20 और प्लस 20 रूट तीन, तो दोनों को जोड़ें तो क्या करेंगे, 20 कॉमन ले लेते हैं अपन, तो रूट थ्री प्लस वन हो जाएगा। बताइए अगर मैं 20 रूट थ्री प्लस ट्वेंटी जोड़ूं तो 20 कॉमन लूंगा तो ये मेरे को बेस मिल जाएगा। तो ये हो गया कितना, 20 रूट थ्री प्लस वन, ये तो हो गया बेस। हाइट कितनी है इसकी, 20, हाइट कितनी है इसकी? 20, तो 20 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो से काट दीजिए इसको 10 बार, 20 को 10 से मल्टीप्लाई करो, 200 रूट तीन प्लस वन मेरे पास यहां पर रहता है। जरा ध्यान दीजिएगा, क्या यही ऑप्शन आ रहा था? दो सौ, two hundred root three plus one. उम्मीद है आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं। That's very very important. एक बार जरा बोर्ड पर देखिएगा सारे लोग, ये अगला क्वेश्चन आ गया, लेकिन मैं थोड़ा यही बता देता हूं, जरा देखिए, स्पेस मैंने एक्स्ट्रा दिया नहीं था, कोई बात नहीं। देखो जरा ध्यान से, अगर किसी राइट एंगल की बात करते हैं तो ये 90 डिग्री होता है, बताइए होता है कि नहीं होता? तो हम क्या करते हैं, ये बेस है और ये हाइट है, तो one by two base into height और बीच का एंगल कितना 90 डिग्री, और साइन 90 कितना हो जाता है, साइन 90 कितना हो जाता है भाई, 1 हो जाता है ना, इसलिए उसको लिखते नहीं है। अगर मैं किसी इक्विलेटरल triangle की बात करता हूं तो क्या होता है, तीनों साइड्स बराबर होती है, बराबर होती है कि नहीं होती है बताइए? तो तीनों एंगल भी तो बराबर होते हैं, 60 60 60, बताओ ऐसा होता है कि नहीं होता? अरे आप कैसे निकालते हो, वन बाई टू, दोनों साइड्स, दोनों साइड्स क्या है, ए और ए, बताइए ऐसा है या नहीं? और बीच में साइन 60 आता है, तो दो साइड्स पता और बीच का साइन 60 कितना होता है, root three by two, root three by two, तभी तो आया ये root three by four A square, यही तो क्षेत्रफल बनता है इक्विलेटरल triangle का। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? तो बेस तो यही है ना, यहां पर बेस तो यही बनता है। क्या बनता है, अगर आपको दो साइड्स पता है और दोनों के बीच का एंगल पता है तो आसानी से एरिया निकाला जा सकता है। नेक्स्ट पर चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 106, ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा है वो, इन्हें triangle एबीसी, ए और सी का उसने एंगल बताया है, find the ratio of all the sides. अभी आपको बताया ना साइड्स निकालने का तरीका, ए अगर पता है, सी पता है तो बी पता लग जाएगा ना। बी 60 होना चाहिए, एंगल बी कितना होना चाहिए, 60 होना चाहिए कि नहीं, टोटल तो 180 बनेगा। आपको मालूम है साइड्स ए बी सी, अगर मैं बात करूं, एक बार फटाफट से लिख देता हूं आपको समझाने के लिए, A B C, C 90 degree है, मैंने गलत बना दिया, कोई बात नहीं, जरा देखिए ऐसा बनाना पड़ेगा भाई, ये सी है ए बी सी और ए कितना है 30 डिग्री, ए कितना है 30, सी 90 है और बी जो बच गया वो कितना बताइए 60। ये ए है, ये सी है और बी ए साइड्स है, तो ए बी सी आपको कैसे बोला था बताइए, आप इतना लिखेंगे कुछ भी नहीं, सीधा करेंगे, बट मैं आपको बताना चाह रहा हूं ये सारी चीजें हम साइन रूल से पढ़ रहे हैं। तो ए निकालने का मतलब क्या है, साइन 30, साइन 30, और बी निकालने का मतलब क्या है, बी निकालना साइन 60, क्या है बताइए साइन 60, और सी निकालने का मतलब क्या है बताइए साइन 90, साइन क्या बताइए 90, साइन अब जो ए था वही तो साइन 30 है, देखो आप जो बी था वही तो साइन 60 है और जो सी था वही तो साइन 90 है, तो फर्क तो कुछ हुआ नहीं। साइन 30 कितना होता है वन बाई टू, साइन 60 कितना होता है? रूट थ्री बाई टू, और साइन 90 कितना होता है? वन। तो यहाँ पर नीचे बात करें तो टू हमें दिख ही रहा है, तो वन रूट थ्री और टू, वन रूट थ्री और two, option number A is the right answer. क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? और अगर आपको थोड़ी जानकारी है तो मैं ऑलरेडी आपसे ढेरों बार यह बातचीत कर चुका हूँ हाइट एंड डिस्टेंस के अंदर। We have already discuss the same in height and distance. आपको पता है कि 30 के सामने जो होता है, 30 के सामने जो होता है 90 के सामने उसका दुगना होता है। देखो जरा, 30 के सामने जो होता है 90 के सामने उसका दुगना होता है कि नहीं होता? ये ए बी सी में सी 90 तो है। अरे अभी पिछले क्वेश्चन में नहीं बताया था क्या? वही तो कर रहे हैं। ए के सामने जो होता है 90 के सामने उसका दुगना होता है, और जो 60 के सामने है वो एक के सामने वाला रूट, रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं। एक बार जरा बोर्ड पे देखिएगा, सारे के सारे स्टूडेंट्स ढेरों सवाल आते हैं इस पर, ढेरों, और इससे आसान कुछ होता नहीं है देखा जाए तो। ए बी सी, अगर मान लीजिए मैं इसको 30 बोल दूँ, मैं इसको 60 बोल दूँ और ये 90 है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप लोग पहले क्या देखिए, हाइट एंड डिस्टेंस की क्लासेस देखिए, वहाँ सारा बता रखा है। देखो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि 30 के सामने, अभी प्रूफ किया ना, 30 के सामने अगर ये 1 है रेशो में, तो 1 अगर ये 30 के सामने तो 60 के सामने क्या होगा, जो 30 के सामने उसका रूट तीन से मल्टीप्लाई करना है। अब ये एक है तो रूट तीन से मल्टीप्लाई करने पे रूट तीन ही आएगा, और 90 के सामने क्या होगा, जो 30 के सामने उसका दुगना होगा, तो रेशो में हमेशा ये बना रहेगा। तो कोई भी इनमें से एक इंफॉर्मेशन है तो बाकी आप निकाल सकते हो। जैसे मान लीजिए अगर आपको कोई कहे कि ये जो ए बी है, ये आपको मान लो कोई कहते हैं कि 40 सेंटीमीटर है, अगर ये 40 सेंटीमीटर है तो ये कितना है फिर, ये 20 सेंटीमीटर है, बताइए। और ये अगर 20 सेंटीमीटर तो ये कितना है, ये 20 को रूट तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो 20 रूट तीन सेंटीमीटर हो जाएगा। क्या मेरी बात को समझ पा रहे? तो आप ये 30 60 90 को दिमाग में बनाकर रखिए, इट्स इंपॉर्टेंट. एग्जाम में प्रश्न ऐसे आ रहे हैं। और देखिए एक प्रश्न अपन और आगे लेते हैं इसी तरह का। क्वेश्चन नंबर 107 पर ध्यान दीजिएगा। ए बी सी triangle में ए उसने 15 डिग्री बोला है, सी 90 डिग्री बोला है, और रेशो पूछे तो जो बी बच गया एंगल वो कितना बच गया भाई, 75 डिग्री बच गया। तो आपको अगर तीनों साइड्स के रेशो चाहिए तो साइड ए का क्या होगा, साइन 15 डिग्री, साइन 15 डिग्री, बी का क्या होगा, साइन 75 डिग्री, और सी का क्या होगा, साइन 90 डिग्री। तो इस 90 में तो कोई तकलीफ ही नहीं है। 15 की बात करें, वैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी फटाफट से देखो जरा, क्या मैं इसको 45 माइनस 30 बोलूं तो चलेगा? और साइन ए माइनस बी क्या होता है, sine A cos B minus cos A sine B. तो साइन ए कितना हुआ, वन बाई रूट टू, कॉस बी कितना हुआ? रूट थ्री बाई टू, और माइनस बात करूं कॉस ए कितना होगा? वन बाई रूट टू, और साइन बी की बात करूं तो कितना हो जाएगा? वन बाई टू। तो यहां अगर हम बातचीत करें, जरा ध्यान दीजिएगा, तो root three root three minus one upon two root two, और आपको यह ध्यान होना चाहिए, आपको याद होना चाहिए। और साइन 75 के लिए इसी को आप प्लस कर देते हो, साइन 75 के लिए इसी को क्या करते हो? प्लस कर देते हो, तो साइन 15 तो ये आ ही गया आपके पास में ये रेशो, और साइन 75 अपने आज ही तो निकाला है, root three plus one upon two root two, बताइए है कि नहीं। और साइन 90 कितना होता है? वन होता ही है। अगर मैं इस पूरे को टू रूट टू से मल्टीप्लाई कर दूं या एलसीएम लूं तो टू रूट टू उधर चला जाएगा, तो मुझे मिलेंगे root three minus one, root three plus one और two root two, root three minus one, root three plus one, two root two. Option number C, root three minus one, root three plus one और two root two, two root two, ये मेरे को इन तीनों साइड्स के क्या मिलेंगे? रेशो मिलेंगे। इसमें बहुत बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, कल अपन बात करेंगे इसके आगे। अगर आपको चीजें अच्छी लग रही है तो आप इनको लाइक भी करें और अधिकतम लोगों को शेयर करें ताकि सबको फायदा मिलना चाहिए। मेरी शुभकामना हमेशा की तरह आपके साथ है। सेशन देखने के लिए, वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।